बात बनती है क्या, ऐसे एक ट्रेन में बिठा दिया, टिकेट वापिस लेके हैपी जरनी, सेहत का ख्याल रखना, खेती नहीं करना, दुनिया का सबसे बड़ा धंदा है ये क्योंकि हर जीव को भोजन चाहिए, इंसानों की छोड़ो, सारे कीडे, मकोरे, सब को चाहिए भोज और पढ़े लिखे लोग नहीं करते हैं, इसलिए किसान मर जाते हैं, चार-पांस दिन पहले एक बिल पोस्ट किया था फेस्बुक पर किसी ने, दो हजार किलो अनार होगाया किसान ने, शहर गया बेचने के लिए, और वापिस लेके कितना रुपया पता है, तीन रुपया अनार अगर वो रोज खाता भी ना, तो दो-तिन में तक अच्छे से भर पेट खाता, कून बनता अच्छा उसका, देड़ स्वर रुपय से कम में सड़ा हो अनार नहीं मिलता जी, किलो, दो हजार किलो कितने का हुआ हो, गेट यूर मैथमेटिक्स राइट, तीन रुपय अ कुछ बेश देंगे, वो नौकरी करने में बिजी है, वो खेती नहीं करते, helping someone is having a business, we call ourselves settled, पैसे कोई और कमाता है न, नींद खाली मेरी खराब होती है, घर में लोग समझते है बेटे की नौकरी है, जपान में रहता है, एंगलेंड में रहता है, बैंगलवर में रहता है, वो कर लेते हैं, और खेती का नाम सुनते है, हमको लगता है, suicide है, pesticide है, गरीभी है, भुख में हजार तरह के, बिशेशन आते हैं दिमाग में, तो खाना छोड़ दो, न, खेती सच में टफ काम है, and for that matter, nothing is easy also in this world, in this life, stop eating then, नहीं होगा, खाना बंद कैसे कर सकते हैं, उगा प्याज का, मांगी क्यों नहीं होगी, एक प्याज उगा के तो देखो, पता चलेगा एक प्याज उगाने में खितना लगता है, हम इसा नहीं करते, तीन बार खाते हैं, प्लास्टिक में बांदते हैं, फैकते हैं उसको, ऐसे जैसे चांद पर चला गया, वो फर्मेंट होत पाँच हजार टन खाली इस शहर से निकलता है एक दिन में किचन का वेस्ट, बैंगलोर बहुत छोटा शहर है, बाकी मेट्रोज के कंपरिजन, आउदिल वो, देली से कंपर करें तो काफी छोटा है, पाँच हजार टन एक दिन का निकलता है, 1.6 million ton in a day in this country, आपको अगर बोल से कच्रा कम नहीं होता, कम होगा क्या बताए, सेग्रिएट करने से कच्रा नहीं कम होता, यह मुझे बेवकूफी जीसा काम लगता है, बाजो में गाँव है, पूरे 14-15 लाख मेट्री टन सर रहा है कच्रा, एक स्वास नहीं ले सकते, वो सरकार का दोश नहीं है, सारे किच सर फैलाते हैं हम, हमको लगता है हम अच्छे आदमी है, 55% से हम गोवर बना सकते हैं, और उससे टमाटर घर में उगा सकते हैं, जो देदी बोल ले थी, परमा कल्चर की बात हमने वह ही किया, पथरों पे बीना खेद, खुदाय किये उगा दिया, बीना बोर्विल डाले जो भी करनाटक में उग सकता है सबजी और फलसारे आ रहे हैं, अच्छे से आ रहे हैं, अच्छे क्वालिटी के आ रहे हैं, कि अगर आपको खाना है तो उगाना पड़ेगा, आपको नहीं तो बच्चे को जरूर करना पड़ेगा, क्योंकि 2012 से गेहु का उत्पादन पूर किसानों को help करो, पैसे देदो, ये वो करो सब कुछ, अरे वो पढ़ा लिखा नहीं है, वो शहर जाकर किसी अपने collector office में बात ही नहीं कर सकता, कि सरकार ने कितनी subsidy दी, बात कर सकता है क्या हो वो शरीर से अस्वस्त है और शिक्षा से अस्वस्त है, वो भी वो असिक्षित प्रिटाद में